डियर फ्रेंड्स, आपका हमारे यूट्यूब चैनल पे स्वागत है। यदि आप चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि हमारे द्वारा दी जाने वाली नए नए वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंच सके। फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे Part C Question जो कि आपका 16Feb2022 को पूछा गया है। क्वेश्चन का स्टेटमेंट देखते हैं। कहता है for a positive integer n, let omega n denotes the number of prime factor of n counted with multiplicity. For instance, omega 3 is equals to 1, omega 6 is equals to omega 9 is equals to 2. Let p greater than 3, क्या है? Let p greater than 3 be a prime number and let n is equals to p into p plus 2 into p plus 4. Which of the following statements are true statements? Option first क्या कहता है? Omega n greater than equals to 3. Second option कहता है there exist prime p greater than 3 such that omega n is equals to 3. Option third कहता है p can never be the smallest prime divisor of n. Fourth option कहता है p can never be the smallest prime divisor of n. Sorry, p can be the smallest prime divisor of n. और इसमें कहता है can never be. ठीक है, देखिए इस बात को समझ लेते हैं। जैसे कि एग्जाम्पल के लिए ये बोला गया है। अब देखिए ओमेगा थ्री, इसका मतलब क्या है? थ्री का प्राइम फैक्टर कौन है? थ्री is equal to three की पावर वन, कितनी पावर है? वन है। इसका मतलब ओमेगा थ्री की वैल्यू कितनी हो जाएगी? वन। ठीक है, उसके पावर से देखिए। अब यहाँ पे सिमिलरली यदि हम बात करें ओमेगा सिक्स की वैल्यू की, तो यहाँ पे जो है सिक्स के प्राइम फैक्टर देखिए तो ये जो है टू इंटू थ्री हो जाएगा। टू की पावर वन, थ्री की पावर वन, पावर को ऐड करके लिख दीजिए, ओमेगा सिक्स की वैल्यू वन प्लस वन टू हो जाएगी। ठीक है, वही चीज़ लिखी गई है। सिमिलरली नाइन का प्राइम फैक्टर देखिए, थ्री की पावर टू, पावर कितनी है? टू है, इसका मतलब ओमेगा नाइन की वैल्यू कितनी हो जाएगी? टू हो जाएगी। ठीक है, ये बात समझ में आ गई। अब यहाँ पे कहता है p greater than three be a prime number. क्या है? जो p है यहाँ पे जो यूज हुआ है, ये p जो है ऐसा नंबर है जो कि प्राइम है और ग्रेटर देन थ्री है। दो कंडीशन है, p prime number है और तीन से बड़ा है। इसका मतलब जो है p की जो पॉसिबिलिटी है वो फाइव आप ले सकते हैं, सेवन ले सकते हैं, और यहाँ पे जो है अलेवन, थर्टीन, सेवनटीन, नाइनटीन इस तरीके से आप ले सकते हैं। ठीक है, देखिए यहाँ पे आते हैं, यहाँ पे जो है n की वैल्यू लिखते हैं। जब यहाँ पे p is equals to क्या है? फाइव है, तो ये हो जाएगा फाइव इंटू फाइव टू क्या हो जाएगा? सेवन इंटू फाइव फोर टेन। ठीक है, तो ये हो जाएगा five into seven into five into two, तो ये क्या हो जाएगा? फाइव की पावर टू इंटू सेवन की पावर वन इंटू टू की पावर वन। अब यहाँ पे omega five into seven into ten की यदि हम बात करें तो ये क्या हो जाएगा? टू वन थ्री वन फोर, क्या है? फोर हो जाएगा। ठीक है, सिमिलरली यहाँ पे जो है p is equals to यदि हम सेवन ले लें तो एन क्या हो जाएगा इस तरीके से, ये हो जाएगा सेवन इंटू नाइन और सेवन फोर अलेवन, तो ये क्या हो जाएगा सेवन इंटू थ्री की पावर टू इंटू अलेवन की power one, two one three one four, यहाँ पे भी फोर आ गया। अब इसी तरीके से आगे हम देखें p is equals to जो है हम अलेवन ले लें तो यहाँ पे कितना हो जाएगा एन की वैल्यू, ये हो जाएगा अलेवन इंटू थर्टीन इंटू फिफ्टीन, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा अलेवन की पावर वन इंटू थर्टीन की पावर वन इंटू फाइव की पावर वन इंटू थ्री की पावर वन, तो यहाँ पे भी कितना हो गया, पावर ऐड कर दीजिए one plus one plus one कितना हो गया फोर हो गया। तो ओमेगा एन की वैल्यू यहाँ पे कितना हो जाएगी, ये भी फोर हो जाएगी, ठीक है। ओमेगा दिस की वैल्यू फोर, ओमेगा दिस की वैल्यू फोर, ठीक है। इसका मतलब यदि हम बात करें omega seven into nine into eleven, इसकी वैल्यू भी कितनी आ रही है, फोर आ रही है। फिर जो है ओके, यहाँ पे ओमेगा इसकी वैल्यू भी कितनी आ रही है, फोर आ रही है, ठीक है, ओके फोर है। अब यहाँ पे देखिए एक चीज़ देखिए, यहाँ पे हर बार क्या आ रही है वैल्यू, फोर आ रही है, फोर जो है हमेशा मिल रही है आपको, यहाँ पे भी फोर, यहाँ पे भी फोर, यहाँ पे भी फोर। सिमिलरली आप आगे भी बढ़ते जाएंगे तो आपको क्या है, इसकी वैल्यू फोर ही मिलती रहेगी। और ये कहता है there exist prime p greater than three such that omega n is equals to three, जो कि क्या है इम्पॉसिबल है, कभी भी ऐसा नहीं हो सकता। ऑप्शन ए कहता है ओमेगा एन की जो वैल्यू है वो ग्रेटर देन थ्री और ग्रेटर देन और इक्वल्स टू थ्री। बात को समझिए, omega n is greater than और इक्वल्स टू थ्री, या तो ग्रेटर देन थ्री होगा या तो इक्वल्स टू थ्री होगा। अब इक्वल्स टू की कंडीशन तो फेल है, तो ग्रेटर देन की कंडीशन है, मतलब यहाँ पे यदि ग्रेटर देन थ्री है, जो कि क्लियरली पता है कि फोर जो है ग्रेटर देन थ्री है, तो फोर को जो है हम क्या लिख सकते हैं, four greater than equals to three, ऐसा भी हम लिख सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है, ये मैथमेटिक्स की लैंग्वेज है। तो यहाँ से जो आपका ऑप्शन फर्स्ट है ये भी ट्रू हो जाएगा। अब बात करते हैं यहाँ पे, अब देखिए p is equals to यहाँ पे यदि हम देखें तो फाइव है, और ये कहता है जब p है, जो p है वही हमारा क्या है, स्मॉलेस्ट प्राइम डिवाइजर है किसका, n का, क्योंकि यहाँ पे जो एक्सपेंशन है इसमें सबसे छोटा कौन दिखाई दे रहा है, p, और यहाँ पे ये p क्या है, इसको डिवाइड करेगा, और यहाँ से देखेंगे तब तो ये ठीक लगेगा, बट यहाँ पे यदि यहाँ से आ जाए तो यहाँ पे प्रॉब्लम क्रिएट हो जाएगी जब p ग्रेटर देन थ्री, कंडीशन ये भी तो होल्ड होनी चाहिए, क्या है ये सारी कंडीशन होल्ड होनी चाहिए, उसके बिहाफ पे ये चीज़ें होती है।
ठीक है, p greater than 3 की कंडीशन है तो यहाँ पे आ जाइए, यहाँ पे जो है p is equal to क्या है 5, मतलब जो है जो n है 5 इंटू सेवन इंटू टेन, मतलब 350 जो है ये नंबर, इसको जो है 5 छोटे से छोटा डिवाइजर है जो कि डिवाइड करता है, और हमें पता है कि इसको जब हम एक्सपेंड करेंगे तो ये 2 मिलेगा। 2 जो है प्राइम नंबर है, सबसे छोटा है और इसको डिवाइड करता है। तो यहाँ पे इसका मतलब जो है ये कहता है कि p जो है, जो ये वैल्यू है 5, यहाँ पे क्लियरली 5 है, यहाँ पे भी यदि देखें तो यहाँ पे जो है आपका 7 है स्मॉलेस्ट, क्या है स्मॉलेस्ट 7 है, और यहाँ पे जब आप एक्सपेंड करेंगे तो ये जो है सबसे स्मॉलेस्ट जो है 3 है, और 3 क्या करेगा, इसको डिवाइड कर जाएगा। 3 जो है seven into nine into eleven को क्या कर जाएगा, डिवाइड कर जाएगा। और ये कहता है कि ये 7, इसके अकॉर्डिंग जो है p is equal to तो 7 होना चाहिए ना, तो p is equal to 7 नहीं बल्कि स्मॉलेस्ट जो डिवाइजर है वो कौन है, 3 है। सिमिलरली यहाँ पे आ जाए, p is equal to क्या है यहाँ पे 11, और 11 को स्मॉलेस्ट इसका डिवाइजर होना चाहिए, बट यहाँ पे 3 जो है क्या है स्मॉलेस्ट प्राइम डिवाइजर है जो कि इसको डिवाइड करता है। ठीक है, तो इसका मतलब ये हुआ कि जो ये बोला जा रहा है p can be the smallest prime divisor of n, तीन हमने जो है इसके आगे तीन टर्म को हमने देखा और देखने के बाद जो यहाँ पे p है ये वाली वैल्यू, ये जो है हमारा स्मॉलेस्ट प्राइम डिवाइजर नहीं है जो कि n को डिवाइड करे, और यह इससे भी छोटे छोटे डिवाइजर हमें मिल रही है। क्लियरली जब p is equal to 5 है तो उस केस में 2 जो है n को डिवाइड करने वाला छोटा डिवाइजर मिल रहा है, सबसे छोटा। और यहाँ पे p is equal to जब 7 है तो 3 जो है हमें स्मॉलेस्ट प्राइम डिवाइजर मिल रहा है जो कि इसको डिवाइड कर रहा है। यहाँ पे यदि बात करें तो p is equal to 3 है, सबसे छोटा प्राइम डिवाइजर है, सॉरी सबसे छोटा स्मॉलेस्ट प्राइम नंबर है जो कि इस नंबर को डिवाइड करता है। ठीक है, 11 इंटू थर्टीन इंटू फिफ्टीन। सिमिलरली आप आगे भी देखते जाएंगे तो इस तरीके से आपको कोई भी ऐसा स्मॉलेस्ट प्राइम पी नहीं मिलेगा जो कि एन को डिवाइड कर दे। तो ये क्या कहता है, इसको ये कहता है कि डिवाइड करेगा, मतलब जो है हमने 3 से देखा कि ये है नहीं, तो ये हो गया रॉन्ग। और ये कहता है p can never be the smallest prime divisor of n। इस तरीके से आप आगे भी देखेंगे कि जो ये आपका p है ये आपका जो है स्मॉलेस्ट प्राइम डिवाइजर नहीं होगा, किसका, n का। ठीक है, तो इसका मतलब जो है सी ऑप्शन भी आपका ट्रू हो जाएगा, p can never be the smallest prime divisor of n। Okay, तो यहाँ पे जो ट्रू ऑप्शन है आपका ऑप्शन नंबर फर्स्ट और ऑप्शन नंबर जो थर्ड है ये आपका ट्रू ऑप्शन है। ओके, तो यहाँ पे थोड़ा सा जो समझने वाली बात ये थी, p prime से रिलेटेड नहीं था। P का मतलब ये जो एक्सपेंशन हुआ है, ये जो एक्सपेंशन हुआ है यहाँ पे जो ये p है इसका मतलब है क्या है, इसकी बात वो कर रहा है, क्या है, इसकी बात वो कर रहा है। ठीक है, ये जो P है ये क्या करेगा, इसको डिवाइड करेगा। और क्लियरली यहाँ से देखने से तो लग रहा है कि यही सबसे छोटा है, और यहाँ पे जब आप करेंगे तो इस तरीके से तो और भी छोटे आपको मिल जाएंगे, ठीक है। तो यहाँ से जो C है ये आपका ट्रू हो जाएगा, जो D है ये आपका रॉन्ग हो जाएगा, ठीक है। फाइनली आपका जो A ऑप्शन है और जो C ऑप्शन है ये आपका ट्रू रहेगा। और ऐसे क्वेश्चन इसलिए डाले जाते हैं ताकि आप क्वेश्चन का जो स्टेटमेंट है उसको समझने के लिए आपके पास कम टाइम तो रहेगा ही रहेगा एग्जाम के अंदर, और वहाँ पे आप क्या करेंगे, इस छोटे-छोटे टाइप के जो क्वेश्चंस होंगे जिसको आप आसानी से सॉल्व कर सकते हैं वहाँ पे जो है आप सॉल्व नहीं कर पाएंगे, क्योंकि आपको जो है ये रहेगा कि क्या हम इसको सही से कर पाएंगे कि नहीं कर पाएंगे। बट यहाँ पे ये जो क्वेश्चन है बिल्कुल ईजी क्वेश्चन होते हैं, दो तीन जैसे इस तरीके से क्वेश्चन को समझ लिया आपने, फिर यहाँ पे दो तीन लिखा और लिखने के बाद बस ये किया, और ये करने के बाद चारों क्वेश्चन के जो ऑप्शंस थे उनको थोड़ा सा समझ लिया, और समझने के बाद जो आपका आंसर था उसको आपने देख लिया कि कौन-कौन आपका ट्रू है, ठीक है। तो इस तरीके से I hope जो नेक्स्ट टाइम यदि आपने इसको सोल्व किया है तो ठीक है, अच्छी बात है। यदि आपने इस टाइप के क्वेश्चन को इस बार नहीं सोल्व किया है तो नेक्स्ट टाइम से आप श्योर सोल्व करेंगे, ठीक है।